Computer fundamentals में आज का जो टॉपिक होगा that will be the about the generations of computers. उससे पहले यहाँ पे मैंने एक स्लाइड रखी हुई है history ऑफ computer. ये वाली स्लाइड आपने प्रीवियस वीडियो में ऑलरेडी I think read कर ली होगी। अब उसमें मैंने कुछ एक्सप्लेन इसलिए नहीं किया था क्योंकि वो इतना इम्पोर्टेंट नहीं था, uh, और उसमें जो बाकी की स्लाइड्स में कुछ इमेजेस और कुछ इन्वेंशंस के नाम मैंने दिए हुए थे जो इतने इम्पोर्टेंस नहीं थे, इसलिए मैंने कुछ उसमें एक्सप्लेन नहीं किया हुआ था। लेकिन just for an general knowledge आपको मालूम होना चाहिए कि भाई आज की डेट में हम जो कुछ भी computers यूज़ कर रहे हैं, लैपटॉप्स यूज़ कर रहे हैं, टैबलेट है या फिर स्पेशली the smartphone, आज की डेट में ईच एंड एवरी पर्सन्स के पास होते हैं, छोटे बच्चों के पास भी आज की डेट में स्मार्टफोन होते हैं। तो इस स्टेज तक आने के लिए कितने इन्वेंशंस हुए, ठीक है, उसकी सिर्फ मैंने ग्लिम्स प्रोवाइड की है, सभी इन्वेंशन भी मैंने उसमें स्पेसिफाई नहीं किए, सिर्फ ग्लिम्स प्रोवाइड किए हुए हैं। और जो सभी इन्वेंशंस हुए हैं उसकी जो generation है उसके बारे में हम आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं। generation मतलब कि क्या, कि आ, आपके फादर कभी बोलते थे कि भाई हम तो ऐसा कुछ करते थे, हम ऐसा कुछ करते थे, generation उसे बोलते। हमारी मेरी generation कुछ अलग है, आपकी कुछ generation अलग है, तो तीन generation हो गई। तो from the very beginning till date कितनी generation हुई है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। यहाँ पे चार्ल्स बेबेज का ऑलरेडी लिखा हुआ है आ, कि जो सबसे पहला अबकस था वो यूज़ किया जाता था, बाद में चार्ल्स बेबेज ने एक एनालिटिक इंजन डेवलप किया, इसके बारे में भी ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो की स्लाइड में बताया हुआ है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। आज की डेट में total five generations of computer आ चुकी है, फाइव जनरेशन्स। तो यहाँ पे मैंने फर्स्ट generation के बारे में बात किया हुआ है और नाइनटीन फोर्टी सिक्स से नाइनटीन फिफ्टी नाइन तक का जो गैप था उसे फर्स्ट generation बोला जाता है। डिफरेंट वेबसाइट्स पे, डिफरेंट रेफरेंस बुक में ये ईयर जो ईयर स्पेसिफिकेशन है फोर्टी सिक्स से फिफ्टी नाइन का वो वेरी हो सकता है, मतलब कि डिफरेंट हो सकता है, लेकिन जो बेसिक्स होता है वो सेम होता है। क्या basic होता है उसमें? सबसे पहले तो vacuum tubes इस्तेमाल की जाती थी। Vacuum tubes is kind of nothing but bulb, जिसे हम बल्ब भी कह सकते हैं, इलेक्ट्रिक बल्ब का इस्तेमाल किया जाता था और जो कुछ भी डेटा होता उसकी मदद से ऑपरेट होता था, मतलब कि ऑन ऑफ की बेस पे। बल्ब ऑन है तो वो उसे वो क्या वन बोल सकते हैं या फिर बल्ब जो है बंद है तो उसे ज़ीरो बोल सकते हैं। बैच प्रोसेसिंग किया जाता था, पंच कार्ड का यूज़ किया जाता था, पेपर कार्ड्स, पेपर टेप्स और मैग्नेटिक टेप्स का इस्तेमाल किया जाता था। तो ये तो थियोरेटिकली है, लेकिन जो पॉइंट वाइज जो एक्सप्लेनेशन होता है मैंने यहाँ पे ऑलरेडी नेक्स्ट स्लाइड में रखा हुआ है, तो उसे मैं डिटेल में एक्सप्लेन करता हूँ। तो सबसे पहले वैक्यूम ट्यूब एक technology इस्तेमाल की जाती थी। बड़ी साइज़ का जो computer था वो होता था, मतलब कि एक पूरा कमरा, कमरा भी नहीं बोल सकते, कमरे से ज़्यादा बड़ा, मतलब कि आज की डेट का जो कुछ भी एक हॉल होता है किसी के घर में पंद्रह फुट बाय बीस फुट का या फिर उससे भी बड़ा जो लिविंग रूम होता है, मतलब कि वहाँ पे जहाँ पे सब फैमिली मेम्बर बस सकते, उससे भी बड़ी साइज़ का जो था वो computer था। नॉन पोर्टेबल तो बट ऑब्वियस होने ही वाला है, क्योंकि उतनी बड़ी साइज़ का किसी भी एक जगह से दूसरी जगह पे मूव करना वो नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल था। अब lots of electricity वो कम से, मतलब कि इतने सारे बल्ब्स जैसी चीज़ उसमें लगाई जाती थी कि उसमें इलेक्ट्रिसिटी इतनी ज़्यादा कंज्यूम होती थी और इलेक्ट्रिसिटी की वजह से उसकी जो हीट थी वो इतनी सारी थी कि उसके लिए ऐसे भी कंपलसरी था, एयर कंडीशन जिसे हम कहते हैं। अब कितने इलेक्ट्रिसिटी बल्ब समझ लो बल्ब भी यूज़ होते हैं तो कितने होते हैं, एक दो तीन चार या पाँच छः नहीं, सौ दो सौ भी नहीं। आपको तो मालूम है कि नॉर्मली आज की डेट में तो led बल्ब्स होते हैं, लेकिन पुराने वाले जो बल्ब्स थे ग्लास बॉडी के आते थे और उसमें फिनामाइन जैसा कुछ था जिसमें छोटा सा एक थ्रेड जैसी चीज़ होती थी, अगर वो टूट जाती है तो, तो बल्ब चालू नहीं होता है। अब उसे मान लो पंद्रह बीस मिनट तक भी हमने ऑन रखा हुआ है तो उसकी जो हीट थी वो काफ़ी सारी हीट होती थी। बाद में उसे बंद करने के बाद तुरंत उसे हम हाथ से उठा के किसी और जगह पे नहीं कर सकते थे, उतनी हीट क्रिएट होती थी। अब इसमें जो नंबर्स ऑफ बल्ब अप्रोक्सीमेटली इस्तेमाल किए जाते थे, that as per the other reference book वो एटीन थाउजेंड बल्ब्स यूज़ किए जाते थे। अब सोचो कि उतने सारे बल्ब्स पूरा दिन, मतलब कि पाँच छः घंटे तक कोई चालू रखे तो उसकी कितनी हीट होती है, वो भी एक ही कमरे में, ठीक है। तो उसके लिए एसी कंपलसरी था। अब इतनी सारी हीट की वजह से जो बल्ब थे वो जल्दी बंद हो जाते, क्योंकि उसकी जो लाइफ स्पान थी, रिलायबिलिटी थी, वो इतनी भी नहीं थी, क्योंकि वो technology बिल्कुल नहीं थी। आज की डेट में led बल्ब की जो technology डेवलप हुई है वो अलग बात है, क्योंकि पूरा दिन बल्ब चालू रखो, हफ्ते भर भी बल्ब चालू रखो तो कुछ उसे होता नहीं, लेकिन पुराने के समय में ऐसा कुछ नहीं होता था, इसलिए वो अनरिलायबल थे। अब उसमें जो प्रोग्रामिंग यूज़ किया जाता था वो स्पेशली मशीन लैंग्वेज था। अब ये मशीन लैंग्वेज क्या है, अभी तक तो हम बात कर रहे थे programming language, programming language, programming language, कि अभी सी ए में हमें प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखना है, सिलेबस में हमें प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखना है। अब ये मशीन लैंग्वेज क्या है? Machine language is nothing but a very core of programming language, क्योंकि फाइनली जब भी computer में कुछ भी इंस्ट्रक्शन परफॉर्म होती है that all are in a machine language. One zero one zero one zero format में ही सब computer समझता है, ये बात ध्यान रखनी है हमें। मान लो कि किसी जगह पे हमने हेलो वर्ल्ड प्रिंट करवाया है स्क्रीन पे किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की मदद से, तो जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो होती है ना ह्यूमन फॉर्मेट में होती है, मतलब कि हम आसानी से उसे रीड करके समझ पाते हैं, लेकिन computer उसे समझ नहीं पाता है। तो उसके लिए उसे पूरा एक बीच में कुछ अलग सा रख के one zero one zero format में कन्वर्ट किया जाता है। अब अलग सा जो बीच में रखा जाता है उसे मैं बीच इस वाले वीडियो में मैं नहीं कवर करूंगा क्योंकि हम आउट ऑफ the topic हो जाएंगे। लेकिन computer को फाइनली जो कुछ भी इंफॉर्मेशन मिलती है that is all are in one zero one zero format. तो पंच कार्ड जो थे वो वन के लिए ज़ीरो के लिए वन के लिए ज़ीरो के लिए, मतलब कि हेलो वर्ल्ड का पूरा one zero one zero one zero का कॉम्बिनेशन बनाया जाता था, बाद में उसका जो कुछ भी था प्रिंट करवाया जाता था। लेकिन वो प्रिंट के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाते थे, वो specially computers are designed for additions and subtraction, मतलब कि एरिथमेटिकल कैलकुलेशन के लिए वो स्पेशली डिजाइन किए गए थे। वेरी कॉस्टली थे, जो आगे के हमने सभी टॉपिक्स को डिस्कस किया था। As per that we can say that computers of that particular generation were but obviously are very costly, क्योंकि इतने सारे बल्ब्स, ऊपर से एसी, अनरिलायबिलिटी, क्योंकि उसका हाई मेंटेनेंस आता था, बल्ब चेंज करने पड़ते थे, जो बाकी के कंपोनेंट्स थे वो चेंज करने पड़ते थे। Slow input output device compare to today's technology, मतलब कि आज की डेट के कंपेयर में अगर करें तो वो वन सेकंड में फाइव थाउजेंड एडिशन अप्रोक्सीमेटली और थ्री फिफ्टी मल्टीप्लिकेशन ही वो करवा पाता था। और जो मशीन नेम्स थे वो थे एनियाक, यूएनवैक, I B M seven zero one, six fifty, ऐसे कुछ मशीन्स उसकी डेट में उस generation में थे। चलो नेक्स्ट स्लाइड में आते हैं। तो अब आती है बात सेकंड generation की, वो था फिफ्टी नाइन से सिक्सटी फाइव से। फिर से बोल रहा हूँ कि ये जो ईयर स्पेसिफाई किया है that can be change from material to material, या और फिर you can say that reference books to reference books. अब हम क्विकली पॉइंट्स में आ जाते हैं, क्योंकि ये जो थियोरेटिकली जो स्पेसिफिकेशन है उसको मैंने पॉइंट्स में यहाँ पे ऑलरेडी स्पेसिफाई करके रखा हुआ है, क्योंकि हम इसे क्विकली समझ सकते हैं, क्विकली रीड कर सकते हैं, मेमोराइज भी आसानी से हो सकता है। सबसे पहले तो इसमें Transistors यूज किए जा रहे थे। अब जो बल्ब की बात कर रही थी ना हमने, वो बल्ब इसमें निकल गए, Transistors ऑन ऑफ के फॉर्मेट में, बराबर जीरो और वन की फॉर्मेट में अब इसमें Transistors किए गए यूज, और जो हीट generation थी वो काफ़ी कम हो गई। Transistors तो आपने काफ़ी लोगों ने दिखा होगा, नहीं देखा है तो आप यूट्यूब में भी सर्च सकते थे, गूगल में भी करो सर्च करके देख सकते हैं। Transistors आज के डेट में सभी जगह पे इस्तेमाल होते हैं और वन जीरो वन जीरो के कॉम्बिनेशंस में उसे एक पूरी डिज़ाइन बनाई जाती है।
रिलायबल तो बट ऑब्वियस से होने ही वाले थे क्योंकि जो बल्ब थे वो निकल गए, अब इसकी लाइफ स्पान भी बढ़ गई। ठीक है, मान लो कि कोई एक बल्ब उस समय बीस घंटे या पच्चीस घंटे तक चल रहा था, तो ये सौ घंटे और दो सौ घंटे तक कंटिन्यूसली उसे यूज़ किया जाता था। नहीं, उतना नहीं था, उससे ज़्यादा था। अब यहाँ पे फिगर मैंने दिखाया हुआ है और पूरा एक कमरा था, उसके कंपेयर में एक टेबल जैसे चीज़ कोई आ जाती है तो हम कह सकते हैं smaller in size, but obvious है, नॉट थोड़ा बहुत नहीं, काफ़ी साइज में वो छोटा हो गया और हीट क्रिएशन भी काफ़ी कम हो गया। नो डाउट एसी तो रिक्वायर्ड ही थे क्योंकि हीट तो फिर भी होती थी, क्योंकि जितने बल्ब थे उतनी Transistors का हमने यूज़ किया है, मतलब कि हीट कम नहीं हुई है। मान लो कि उस समय अठारह हज़ार लो बल्ब से तो उतने नियर अबाउट Transistors तो यूज़ होने वाले, तो वो हीट तो क्रिएट करने ही वाला है, तो एसी तो फिर भी रिक्वायर्ड था। अब इसमें जो नई बात आई वो असेंबली लैंग्वेज भी साथ में सपोर्ट करने लगा, not only the machine language. अब असेंबली लैंग्वेज का छोटा सा मैं एक्सप्लेनेशन कर दूं तो उसमें कुछ फिक्स ह्यूमन कोड्स डिजाइन किए गए। ह्यूमन कोड्स मतलब कि मान लो कि किसी भी दो नंबर को एडिशन करवाना है तो पूरा एक नंबर का binary फॉर्मेट में कन्वर्ट करवा, मतलब कि फाइव का पहले binary में कन्वर्ट करो, बाद में सेवन को binary में कन्वर्ट करो, दोनों को computer में input करो। ठीक है, मैं इंस्ट्रक्शन बोलता जा रहा हूँ, स्टेप बाय स्टेप समझना, क्योंकि computer जो समझता है इंस्ट्रक्शन फॉर्मेट में वो समझता है। ठीक है, हमें computer को फर्स्ट इंस्ट्रक्शन, सेकंड इंस्ट्रक्शन, छोटे बच्चों को कैसे हम समझाना थे कि पहले पहले भाई वहाँ पे जाओ, वहाँ पे कबोर्ड है वो ओपन करो, कबोर्ड में फर्स्ट ड्रॉअर है वो ओपन करो, बाद में उसमें एक बुक होगी, कौन सी बुक होगी, ग्रीन कलर की बुक होगी, छोटी वाली या बड़ी वाली, तो हर चीज़ उसे बोलती पढ़ लेती है ना छोटे बच्चों को। ठीक वैसे ही computer को हर चीज़ बोलनी पड़ती है। तो पहले फाइव को binary में कन्वर्ट करो, बाद में सेवन को binary में कन्वर्ट करो, वन बाय वन दोनों नंबर को computer में स्टोर करवाओ एक पर्टिकुलर memory लोकेशन पे। बाद में computer को बोलो भाई ये एक फर्स्ट लोकेशन है, ये सेकंड लोकेशन है, दोनों को ऐड करो, तो वो ऐड करता है, लेकिन ऐड का रिजल्ट कहाँ पे स्टोर करना है। तो आप समझो मैं जितना लंबा बोल रहा हूँ उतनी ही एक्चुअल में प्रोसेस होती है। अब पूरी चीज़ को binary में कन्वर्ट करना for an each and every time, समझो कितना लेबर वर्क हो जाता है। तो उसको क्या किया, असेंबली लैंग्वेज में बनाया, a fix set of instruction बनाए, मतलब कि कुछ कोड्स जनरेट किए, मतलब कि ऐड ऐसा एक वर्ड बनाए उन्होंने लोग। जैसे ही ऐड बोलते हैं computer तो उसे समझ आता है कि भाई ऐड एल वन एल टू ऐसा computer को दिया हमने, add L one L two. अब उसका क्या हुआ, एडिशन करना है लोकेशन वन का और लोकेशन टू का, ये computer डायरेक्टली समझ जाता है, ठीक है। अब ये जो मैंने ऐड बोला ना, A double D S U B, ऐसा सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन, मतलब कि कुछ ह्यूमन फॉर्मेट में वर्ड्स उसके डिसाइड कर दिए, लिमिटेड इंस्ट्रक्शंस और लिमिटेड सेट्स ऑफ वर्ड्स उसमें अवेलेबल है आज की डेट में भी, हम हर चीज़ उसमें नहीं कर सकते, ठीक है। तो लेकिन क्या हुआ, हमारा जो वर्क था ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट के कंपेयर में अब टेन परसेंट पे आ गया, उतना कम हमारा वर्क हो गया, क्योंकि binary में कन्वर्जेशन निकल गया, हर चीज़ का इंस्ट्रक्शन जो देना था लंबा लंबा binary फॉर्मेट में वो निकल गया। अब असेंबली लैंग्वेज क्या करता है, असेंबली लैंग्वेज में हम जब भी ऐड लिखते हैं तो ऐड का पहले से उसमें binary फॉर्मेट स्टोर होता है और वो डायरेक्टली वो मशीन को प्रोवाइड कर देता है, ऐसा होता है। अब मैं यहाँ पे लिखा हुआ है memory magnetic core technology use to store and instruction, मतलब कि मैग्नेटिक टेप्स हमारी पुरानी आपने शायद ही देखी होगी, फ्लॉपी डिस्क या फिर टेप रिकॉर्डर। पी के मूवी में जो सबसे पहले वो स्टार्टिंग में टेप रिकॉर्डर लेके घूमता है ना, वो उसकी बात करो, उसमें जो टेप यूज होती थी ना उसे बोलते हैं मैग्नेटिक technology. उसमें कैसे डेटा स्टोर होता था अभी हम बात कर, करने वाले नहीं है, लेकिन साथ में इसमें यहाँ पे कुछ नेम्स भी स्पेसिफाई किए हुए, कौन कौन से नेम्स के जो मशीन से उस समय डेवलप हुए थे। बाद में आता है अब third generation I C integrated circuit. अब ये चीज नहीं आई, अब ये क्या है, अब IC मतलब के सेट ऑफ Transistors, रजिस्टर और कैपेसिटर, सब इसमें एक साथ आता जाए। मतलब कि ट्रैफिक सिग्नल की अगर हम बात करें तो ट्रैफिक सिग्नल की side one, side two, side three और साइड फोर। साइड वन के set of register, transistors, capacitors, बाद में साइड टू के एक अलग सर्किट बनाओ, ट्रांजिस्टर, कैपेसिटर, रजिस्टर सब मिला के, बाद में साइड थ्री की, बाद में साइड फोर का। अब चार सर्किट आपने बनाई, चारों का लॉजिक अलग अलग होगा क्योंकि भाई एट ए टाइम तो एक ही साइड ओपन होनी चाहिए। अब ये सब का सिंगल में इंटीग्रेट कर दो तो उसे IC बोलते हैं। अब इंटीग्रेशन तो चलो मान लिया, कर दिया, लेकिन उसकी जो साइज थी ना उतनी छोटी कर दी कि इसे अब एक्चुअल में हम पोर्टेबल मशीन बोल सकते हैं। मतलब कि एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाना है तो ले जा सकते हैं, not like a mobile और अ लैपटॉप, ठीक है। मतलब कि टेबल जैसा तो मशीन था, अब टेबल जैसे मशीन को किसी भी ट्रक में आसानी से मूव कर सकते हैं, इतना छोटा कर दिया। अब कमरे को मूव नहीं कर सकते, कमरे तो इतना तो छोटा था हम कर सकते हैं ना। अब IC थी सिंगल में इंटीग्रेट हो गई, मतलब कि एट ए टाइम तो बट ऑब्वियस से फोर डायरेक्शन में से कोई एक ही ऑपरेट होने वाली है ना।
चारों तो ऑपरेट नहीं होने वाली, लेकिन प्रीवियसली क्या होता था, सभी को पावर सप्लाई कंटिन्यूसली देनी पड़ती थी, क्योंकि कब किसका यूज हो वो तो मालूम नहीं था। अब IC में क्या हुआ, ऐसा लॉजिक बनाया जिसका जो यूज हो रहा है उसी को पावर सप्लाई दो, उसी पिन में पावर सप्लाई मिलेगी। IC आपने शायद देखी होगी, छोटी छोटी पिन्स उसमें होती है, फोर पिन IC आती है, एट पिन IC आती है, सिक्सटीन पिन IC आती है, ट्वेंटी फोर पिन IC आती है, छोटी छोटी पिन्स होती है। जिस पिन में आपने कनेक्शन लगाया उसी में पावर आएगा, वही सर्किट अनेबल होगी। चार सर्किट है ना अभी के एग्जाम्पल पे, एज पर एग्जाम्पल कितनी सर्किट है हमारी, चार सर्किट है, चार डायरेक्शन की ट्रैफिक सिग्नल की। फर्स्ट पिन में लगाया फॉर एग्जाम्पल तो उसी में पावर सप्लाई आएगा, वही पर्टिकुलर सर्किट एक्टिव होगी तो उतने हीट क्रिएट होगी, उतनी लेस इलेक्ट्रिसिटी होगी, उतना output हमारा क्विकली आएगा, मेंटेनेंस भी कम हो जाएगा, सब चीज़ एक साथ हो गए। अब इमेजिन करो कितना आसान हो गया हमारा वर्क। अब इसमें नई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी है, हाई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, क्योंकि असेंबली में क्या था, नंबर्स ऑफ इंस्ट्रक्शन काफ़ी कम थी, एडिशन सब्ट्रैक्शन ऐसा कुछ ही हम कर पाते थे, अरिथमेटिक कैलकुलेशन अब ज़्यादा कुछ करना था वो तो पॉसिबल नहीं था। तो उसमें नई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी यहाँ पे कुछ नेम स्पेसिफाई किए, फ्रोटान है, कोबोल है, पास्कल है, basic है, अल्गोल है, ठीक है, ऐसे ऐसे नाम्स काफ़ी सारे, ठीक है। ये सब पुरानी लैंग्वेजेस के नाम है, ये सब ने इंट्रोड्यूस हुए जिससे हमारा वर्क और भी आसान हो गया और हम हमारे computer के पास काम करवाने लगे। अब साथ में यहाँ पे लिखा है टाइम शेयरिंग और रिमोट प्रोसेसिंग, मतलब कि रिमोट प्रोसेसिंग मतलब कि एक जगह पे हम बैठे हैं, दूसरी जगह पे मशीन है, तो केबल लंबा करके हमें हमारा रिमोट प्रोसेसिंग अगर करवाना है तो वो भी कर सकते हैं। टाइम शेयरिंग मतलब कि पंद्रह बीस काम एक ही साथ करवाना है तो भाई थोड़ा टाइम तू ले ले, थोड़ा टाइम तू ले ले, थोड़ा टाइम तू ले ले। क्लासरूम में हम फैकल्टी एक्सप्लेन जब भी करते हैं बोलते हैं भाई चलो किसी को क्वेरी है वो तो रेज your hand. अब पंद्रह मिनट का टोटल सेशन लगता है, बोलते हैं भाई तुम्हारा क्वेश्चन क्या है, ये है, तो क्विकली उसे आंसर देते थे, तुम्हारा क्वेश्चन क्या है उसको आंसर देते थे। तो ये क्या हुआ, पंद्रह मिनट को टाइम शेयर किया। तो ठीक वैसे ही मल्टीपल जब भी हमारी कुछ इंस्ट्रक्शन होती है तो वो टाइम शेयरिंग फॉर्मेट में अब हो गया। पहले टाइम शेयरिंग का ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं था, पहले इंस्ट्रक्शन कंप्लीट करो, बाद में सेकंड इंस्ट्रक्शन कंप्लीट करो, बाद में थर्ड इंस्ट्रक्शन कंप्लीट करो, ठीक है। अब पैरेलल फॉर्मेट में ही था, लेकिन सब इंस्ट्रक्शन को साथ में देना इतना पॉसिबल नहीं था compare to third technology generation. अब ये फोर्थ generation है वो हम लोगों की है, ठीक है। जो हम आज की डेट में हर इलेक्ट्रॉनिक चीज को यूज करते हैं वो है हमारी फोर्थ generation. और उसे सबसे जो बेस था that is an V L S I, very large scale integrated circuit. मतलब कि दो तीन सर्किट या फिर पांच छह सर्किट की हम बात नहीं कर रहे, हजारों सर्किट्स की हम बात कर रहे हैं और एक ही IC में सब इंटीग्रेट कर दी। अब इमेजिन करो उसकी साइज कितनी छोटी हो जाती है। IC तो मैंने फिर से बोल रहा हूँ, सभी ने देखी होगी ये, तो उसमें हजारों सर्किट एक ही इतनी छोटी सी बॉल पेन के कैप जितनी मैक्सिमम साइज होती आती है। अब हजारों सर्किट एक ही चीज में अब आप इंटीग्रेट करो तो समझ लो कितनी कॉम्पैक्ट चीज हमने बना ली है, कितनी आई इलेक्ट्रिसिटी कम यूज होती है, ठीक है। अब ट्रू सेंस में, ट्रू सेंस में मतलब कि किसी एक बंदे को अपना जो कुछ भी इलेक्ट्रॉनिक device है, मतलब कि जो computer है, ठीक है, उसे अकेले किसी जगह पे ले जाना है तो वो अकेले किसी जगह पे ले जा सकता है, ठीक है। और साथ में इसमें जो नई बात आई, इंटरनेट का जो कॉन्सेप्ट था ना, यहाँ से स्टार्ट हुआ। इंटरनेट तो एक्चुअली नहीं था, डेवलपमेंट ऑफ अ नेटवर्क, मतलब कि एक बंदा एक रूम में बैठा है, दूसरा बंदा दूसरे रूम में बैठा है और दोनों का जो कम्युनिकेशन प्रोवाइड करना है। भाई तब तो टेलीफोन ही था, लेकिन टेलीफोन का भी चार्जेस तो लगता था ना। अब मान लो computer से, अरे भाई क्या कर रहे हो, इसका कुछ कर दो ना, कुछ ऐसा मैसेज करना है, तो वो नेटवर्किंग का जो कॉन्सेप्ट था यहाँ से अब डेवलप हुआ था। अब किसने डेवलप किया था, कब डेवलप किया था, वो पूरा सिलेबस में हम अलग से कवर करेंगे, टॉपिक्स में डिफरेंट वीडियोस हम उसके क्रिएट करेंगे। लेकिन अब यहाँ से जो इंटरनेट था ना, उसका फर्स्ट क्या बोलते सीड, उसका बीज कहाँ से स्टार्ट हुआ, तो इस generation से स्टार्ट हुआ था। Personal computer, time sharing, real network, distributing operating, सब चीज़ यहाँ से स्टार्ट हुई है। सब चीज़ का अलग अलग हम एक्सप्लेनेशन बाद में हम करेंगे। नई जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आज की डेट में भी जो यूज़ की जाती है, जैसे कि सी, सी प्लस प्लस, वो भी हम स्टडी करने वाले हैं आगे इसके वीडियोस में। तो सब यहाँ से एक्चुअली स्टार्ट हुआ था। और सबसे बड़ी बात, ये जो कॉस्ट थी ना, वो सबसे कम हो गई। पहले के जो कुछ भी जनरेशन्स के, फर्स्ट generation, सेकंड generation और थर्ड generation के जो computer थे ना, एंड यूजर तक अवेलेबल नहीं होते थे। प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज, मतलब मतलब nationalise big infrastructures, big companies को ही वो अवेलेबल थे, क्योंकि कॉस्टिंग, सबसे बड़ी बात क्या थी, कॉस्टिंग। अब कोई एक बंदे का बजट कितना होता है रुपीस में कैलकुलेट करो, आज की डेट में बीस हजार, पच्चीस हजार, पचास हजार फॉर एन इंडिविजुअल यूज। आप कोई आपको computer बोलता है कि भाई ये computer पांच लाख का होगा, ये computer दस लाख का होगा, कौन उसे ले पाएगा? नहीं ले पाएगा। तो चीज कॉम्पैक्ट हो गई, रिलायबल हो गई, मास प्रोडक्शन अवेलेबल हो गया, तब धीरे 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 ये अब चीज एंड यूजर को, मतलब कि आम आदमी को अगर ये खरीदना था तो ये अब अवेलेबल हो गया था। और फर्स्ट लैपटॉप भी यहाँ पे आया था, फर्स्ट computer भी यहाँ पे आया था इसी generation में, नाइनटीन डेज फर्स्ट लैपटॉप एटी की पहले आ गया है। हम आज की डेट में भी computer लैपटॉप को एक अच्छी चीज़ मानते हैं, लेकिन ये पुरानी चीज़ है, ठीक है। उस समय वाले तो लोग बोलते हैं अरे ये क्या नई चीज़ है, ये तो हमारे बच्चे भी इस्तेमाल करते थे, ऐसा कुछ है। फर्स्ट लैपटॉप का मैंने जो प्रीवियस वीडियो था ना history ऑफ computers में, उसमें एक जगह पे मैंने स्पेसिफाई किया था लैपटॉप कैसा था, फोर बाय फोर इंच की छोटी सी स्क्रीन उसमें आती थी, लेकिन सब काम उसमें हो जाता था उस टाइम का।
चलो आगे हम बात करते हैं फिफ्थ generation. ये फ्यूचर ऑफ जनरेशन्स बोलते हैं, मतलब कि हमारा, मैंने प्रीवियस दो तीन वीडियो में बात की थी टर्मिनेटर, एक पूरी मशीन फोर्स आती है जो ह्यूमन को डिस्ट्रॉय करने की बात कर रही है। मतलब कि क्या, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। हर ब, एक बंदा हर रोज़ सुबह अपना computer स्टार्ट करता है, यूट्यूब स्टार्ट करता है, आरती प्ले करता है, टाइम फिक्स है, लेकिन नेक्स्ट डे पंद्रह दिनों के बाद भी सोलहवें दिन ये computer खुद से स्टार्ट होके खुद से यूट्यूब स्टार्ट करके वो आरती प्ले नहीं करता है। क्यों नहीं करता है? क्योंकि computer is not having any I Q, खुद की उसको खुद की समझ नहीं है। तब हम ये चीज़ अब डेवलप करने की बात कर रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। काफ़ी एक अच्छा मूवी आया है नाइन्टीज़ नाइन्टी के तकरीबन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक मूवी है, छोटा सा बच्चा है, ठीक है, वो एक्चुअल में मशीन है, लेकिन ह्यूमन के साथ इतना अटैच हो जाता है कि वो खुद को एक इंसान समझता है, खुद की एक फीलिंग्स। आज की आपने वो मूवी तो नहीं देखी होगी, लेकिन आपने रॉबर्ट तो बट ऑब्वियस है रजनीकांत की देखी हुई है। वो उस पूरा वो पूरा का पूरी मूवी जो है वो क्या है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में। तो futures language, future generation, future technology सब इस पे डिपेंड है फिफ्थ generation के बारे में। तो आज तक का बस इतना ही टॉपिक, आगे के वीडियोस में हम और भी डिस्कस करेंगे। वीडियोस में अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।